आये हम भी जाने की योग से हम क्या क्यालाब सकते हैं पहला तो यह है नियमित योग करने से सरीर के सभी अंग सुचार रूप से कारी करते हैं दूसरा योग की बिभिन आंसमों से सरीर के अलग अलग हिस्सुस को पायदा पहुचता है योग में सरीर के हर छोटे से छोटे अंग का व्याम होता है और अपका सरीर लचीला बनता है या काले की सरीर की प्लेक्सिबिलीटी बढ़ती है तीसरा बात है कि छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्ग व्याक्त तब कोई भी योग के आसन कर सकता है जब तक नियमित योग करेंगे तब तक इसके लाग मिलते रहेंगे किसी कारण बस जब नहीं भी कर पाएं तब भी इसके कोई साइड भी नहीं होते हैं आपको येवल इतना ध्यान रखना है कि आपको ये शरीक किसी हिस्से में पहले से कोई परिशानी है तब ऐसा कोई आसन नौ करें जो कि किसी भी परकार से परिशानी वाले हिस्से को प्रभावित करता हो चौथा बातिया योग के कई आसन ऐसे भी है जो किसी प्रिश्थिती हिस्से को ठीक कर देते हैं जैसे किसी भी गायल जवाव को ठीक कर देते हैं लेकिन ऐसा आसान आप योग विसे सब की सलाव देखरीक में ही करें पच्वा योग आपको तन की अलावा मन की भी सांती देता है योग के कई आसन वध्यान आपके विचारों को नियंत्रित कर संतुलित कर देता है जिससे मन सांत रहने लगता है छट्वा लाश्ट जो है फाइदा लाव योगा करने से जोलाव मिलता है सपज जीवन जीने के लिए शरीर को साकारात्म कुर्जा और मांसिक सक्ति के जरूरत होती है जो हमें योग से मिलती है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना बोले ऐसी हम वीडियो योग से जुन लाते हैं धन्यवाद